आपका हमारे चैनल ईट Yammiecious पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे पांच तरह के बहुत ही टेस्टी लाजवाब तरह के रायते। यहाँ पर हम जो रायते बनाने वाले हैं ये मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा टेस्टी होते हैं। तो आपको कैसा लगता है ये आप मुझे कमेंट के ज़रिए ज़रूर से बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल ईट Yammiecious को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए ये खास पाँच तरह के रायते हम जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। फ्रूट रायता के लिए मैं यहाँ पर आधा कप दही ले रही हूँ जो कि गाढ़ी है। तो हमें इसमें पानी डालना होगा ताकि इसकी कंसिस्टेंसी सही हो जाए। रायते जो होते हैं, कुछ रायते गाढ़े होते हैं, कुछ रायते पतले होते हैं। तो मैं यहाँ पर थोड़े से थिक रायते बना रही हूँ, पर अगर आप चाहें तो इसमें ज़्यादा पानी डाल के रायता पतला भी कर सकते हैं। तो दही और पानी को मैंने अच्छे से फेंट कर स्मूथ कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर कुछ फ्रूट्स लिए हैं, जिसमें मैंने लिए हैं थोड़े से अनार के दाने, थोड़े से कटे हुए अंगूर, एक केला लिया है जिसके भी मैंने टुकड़े कर लिए हैं, और ये मैंने एक एप्पल लिया है तो उसका मैंने आधा हिस्सा ग्रेट कर लिया है। यहाँ पर एप्पल के आप चाहें तो टुकड़े करके भी डाल सकते हैं, लेकिन कद्दूकस किया हुआ एप्पल जब खाते समय मुंह में आएगा तो काफ़ी अच्छा क्रंच और टेस्ट आएगा इसका। तो ये सारे फल हम इसमें डाल देंगे। इसमें आप अपनी पसंद से फ्रूट्स शामिल कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे दो से तीन टेबल स्पून चीनी, जो कि दही की खटास के हिसाब से इसमें डालेंगे, या आपको जिस तरह का रायता पसंद है उस तरह से इसे खट्टा मीठा बना सकते हैं। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, और साथ ही इस फ्रूट रायता में मैं थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर भी डालूंगी, जो कि इसके साथ अच्छी लगती है, लेकिन अगर आप चाहें तो ना भी डाल सकते हैं इसे। इसके बाद मैं इसमें वन फोर्थ टी स्पून ये भुना हुआ जीरा का पाउडर भी डाल रही हूँ। आप इसमें चाट मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इन चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। मैंने इसमें सिर्फ काला नमक इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो इसमें सफ़ेद नमक भी डाल सकते हैं। और मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा जैसे आपको पसंद हो वैसे रख सकते हैं। और इसे आप इसी तरह से मिक्स करके तैयार कर सकते हैं। लेकिन मेरा मानना ये है कि अगर रायते में तड़का ना हो तो रायते का स्वाद अधूरा लगता है। तो चलिए हम इस रायते के स्वाद को पूरा करेंगे और इसमें एक तड़का लगाएंगे। तो मैंने थोड़ा सा तेल, मतलब एक चम्मच तेल गरम करके उसमें हाफ टी स्पून सौंफ को डाल के फ्राई किया है और उसका तड़का तैयार किया है। तो ये सौंफ का तड़का हमारे इस फ्रूट रायते के स्वाद को कई गुना ज़्यादा बढ़ा देगा। तो इसको हम अच्छे से मिला लेंगे इस रायते में। सौंफ का जो टेस्ट होता है वो मीठा होता है और ये रायते का भी टेस्ट खट्टा मीठा टाइप होता है, तो उसके साथ सौंफ खाने में बहुत अच्छी लगेगी। मैं इसमें थोड़ी सी ये इलायची का पाउडर भी डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें आप थोड़ी सी क्रीम भी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि उसकी इसमें ज़रूरत है। ये हमारा रायता काफ़ी टेस्टी है, तो ये तैयार है। तो जल्दी से इसे सर्व करेंगे। तो ये मिक्स फ्रूट रायते को आप रोटी, पूरी, पराठे या चावल के साथ खाएं, या फिर इसे फ्रिज में रख के ठंडा करें और ऐसे ही खाएं। खाने में ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस है। तो आप भी इसे मेरी स्टाइल में सौंफ का तड़का लगाकर घर पर ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और इस पर थोड़े से अनार के दाने और थोड़ी सी सौंफ डालकर इसे गार्निश करें और एंजॉय करें।
बूंदी का रायता बनाने के लिए हम लेंगे आधा कप दही और इसे अच्छे से फेंट कर स्मूथ कर लेंगे। यहाँ पर मैं इस तरह से फेंट कर दही को तैयार कर रही हूँ रायते के लिए, लेकिन अगर आप चाहें तो एक पतले कपड़े में डालकर दही को दबाते हुए स्ट्रेन करके भी स्मूथ कर सकते हैं, लेकिन उससे काम थोड़ा मेसी हो जाता है तो मुझे वो नहीं पसंद है। लेकिन आपको जो अच्छा लगे वैसे आप कर सकते हैं। अब बूंदी का जो रायता होता है इसे हमें थोड़ा सा पतला रखना होता है क्योंकि इसमें हम बूंदी डालेंगे तो बूंदी भी इसके पानी को अब्जॉर्ब करेगी। तो यहाँ पर हम इसमें आधा कप पानी और डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आप चाहें तो मथनी या मथानी जो होती है उससे भी इसे मथ सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसे मथ लेंगे। इसके बाद इसमें हम डालेंगे आधा कप बूंदी या जितनी आपको पसंद हो। मैं यहाँ पर ये मसाले वाली बूंदी का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो फीकी बूंदी भी इसमें डाल सकते हैं। और इसके बाद इसमें थोड़े से मसाले और डालेंगे। तो मैंने इसमें वन फोर्थ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर डाला है, हाफ टी स्पून या एक टीस्पून इसमें हम डालेंगे भुना हुआ जीरा का पाउडर। साथ ही साथ इसमें हम डालेंगे नमक, जो कि हमें ध्यान से डालना है क्योंकि ये मसाले वाली बूंदी है। और थोड़ा सा इसमें ये काला नमक भी डालेंगे और बस इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से इसमें मिला लेंगे। मैंने यहाँ पर बूंदी को सोक नहीं किया है, अगर आप चाहें तो बूंदी को अलग से पानी में सोक करके भी इस रायते को तैयार कर सकते हैं, लेकिन उससे बूंदी रायते में खाते टाइम पर थोड़ी फीकी लगती है क्योंकि बूंदी के अंदर इसके फ्लेवर नहीं जा पाते हैं। तो ऐसे रायता बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा इसका। अब इसमें हम लगाएंगे राई और जीरा का तड़का। तो मैंने दो चम्मच तेल को गर्म करके उसमें हाफ टी स्पून जीरा और हाफ टी स्पून राई को तड़का लिया है और ये तड़का इसमें डालते ही इसे अच्छे से मिला लेंगे और फिर उसके बाद इसे पाँच मिनट के लिए साइड में रख लेंगे ताकि बूंदी के अंदर इसके सारे फ्लेवर्स अच्छे से आ जाए और बूंदी फूल कर सॉफ्ट हो जाए। और उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। ये बूंदी का रायता खाने में सबको पसंद आता है और मुझे लगता है कि ये सबसे सीनियर रायता है। हो सकता है बाकी की वैरायटी बाद में आई हो और इसे सबसे पहले बनाया गया हो। आपको क्या लगता है ये मुझे कमेंट में ज़रूर से बताना और इस तरह से इसे घर पर ज़रूर से ट्राई करना, आपको बहुत अच्छा लगेगा ये खाने में। इस पर थोड़े से बूंदी के दाने और लाल मिर्च से इसे गार्निश करें और फिर इसको इंजॉय करें। आलू का रायता के लिए हम लेंगे दो से तीन बड़े चम्मच यानी कि हाफ कप के करीब दही, जो कि मैंने फेंट कर रखी है। और दही में हम डालेंगे दो उबले हुए आलू जिनके मैंने टुकड़े काट के रखे हैं। छोटे आलू थे तो आलू को उबाल लिया है और उनके टुकड़े कट कर लिए हैं। और अब इसमें डालेंगे हम एक चम्मच हरी मिर्च के टुकड़े, साथ ही दो चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज इसमें डालेंगे। अगर आप प्याज खाते हैं, आपको पसंद है तो ज़रूर से इसमें डालें, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसका। और फिर इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो इसमें मैं डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, आप लाल मिर्च पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। साथ ही साथ इसमें हम डालेंगे थ्री फोर्थ टी स्पून भुना हुआ जीरा का पाउडर। साथ ही डालेंगे इसमें थोड़ा सा काला वाला नमक और नमक स्वाद के अनुसार।
और फिर इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ ताज़ा हरा धनिया और इसे अच्छे से मिला लेंगे। साथ ही रायते की कंसिस्टेंसी को सही करने के लिए हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप पानी। आप चाहें तो ये रायता आप थोड़ा और गाढ़ा रख सकते हैं या फिर आप इसे और भी ज़्यादा पतला कर सकते हैं। बस इसे अच्छे से मिलाना है हमें और इसमें जीरा का तड़का लगाना है। तो ये मैंने एक चम्मच तेल में हाफ टी स्पून जीरा को भून लिया है। तो ये जीरा का जो तड़का है वो इस आलू के रायते में बहुत ही अच्छा लगता है। जब खाते समय नरम नरम आलू के साथ जीरा आता है और उसके साथ दही का जो खट्टापन आता है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो अच्छे से हम इसको मिला लेंगे और फिर इसे सर्व करेंगे। तो ये आलू वाला रायता आप अपने घर पर ज़रूर से ट्राई करें। आप चाहें तो इसमें उबला हुआ आलू की जगह पर आलू को तल के भी इसमें शामिल कर सकते हैं और फिर इसे आप रोटी, पराठे, पूरी या फिर चावल के साथ इंजॉय करें। इस पर मैं थोड़ी सी ये चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल कर दूंगी और ये हमारा आलू का रायता तैयार है। तो इसके लिए हम लेंगे एक मिक्सी का जार और इसमें डालेंगे मुट्ठी भर धनिया की पत्ती, जिसे हमें अच्छे से वॉश करना है, और उसी के साथ मुट्ठी भर के हम इसमें पुदीना की पत्तियां भी डालेंगे जो कि एकदम ताज़ा ताज़ा होनी चाहिए। साथ ही इसमें मैं ये एक हरी मिर्च भी डाल रही हूँ इस तरह से तोड़कर, और इसके टेस्ट को और भी अच्छा करने के लिए इसमें मैं ये एक लहसुन की कली भी डाल रही हूँ। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। तो ये मैंने धनिया, पुदीना, हरी मिर्च और लहसुन को अच्छे से पीस लिया है। अब मैंने ये लिया है आधा कप फेंटा हुआ दही और इसमें हम ये बनाया हुआ पेस्ट डाल देंगे। साथ ही थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, जो कि अगर आप चाहें तो ना भी डालें। और फिर इसमें डालेंगे हम एक चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर, साथ ही साथ थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे इसमें। और फिर इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। तो हम इसमें काला नमक भी डाल रहे हैं तो उस हिसाब से ही इसमें हमें सफ़ेद नमक डालना है। और फिर इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर आप चाहें तो इसमें आप थोड़े से टमाटर या फिर थोड़ा सा ककड़ी जो होती है, जिसे हम खीरा भी बोलते हैं, उसके टुकड़े भी आप इसमें डाल सकते हैं। और इसे आप एक डिप की तरह, मतलब पकौड़ों के साथ आप इसे चटनी की तरह भी खा सकते हैं। हम इसे रायता की तरह बना रहे हैं तो मैं इसमें थोड़े से ये बारीक कटे हुए टमाटर भी डाल रही हूँ। साथ ही इसमें जो तड़का है वो हमारा स्पेशल रहेगा। तो मैंने एक चम्मच तेल में वन फोर्थ टी स्पून राई के दाने और हाफ टी स्पून सफ़ेद तिल को अच्छे से भून लिया है। और ये सफ़ेद तिल का और राई का तड़का हम इसमें डालेंगे। तिल जो है वो नटी स्वाद देते हैं, तो खाते समय इस रायते में बहुत अच्छे लगेंगे। तो बस इस तड़के को अच्छे से मिला लेंगे और फिर इसे सर्व करेंगे। तो ये पुदीना का रायता गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है, क्योंकि पुदीना हमारी सेहत के लिए अच्छा रहता है, अंदर से ये ठंडक देता है। तो आप इसे ज़रूर से बनाइए और फिर इसको एंजॉय करिए। चाहे तो पकौड़ों के साथ खाएं या समोसे के साथ खाएं या रोटी पराठे के साथ खाएं। बस एक पुदीना की पत्ती और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा इस पर छिड़किए और बस इसे सर्व करिए।
तो इसके लिए मैंने यहाँ पर आधा कप फेंटा हुआ दही लिया है और इसमें हम वन फोर्थ कप पानी मिलाकर अच्छे से इसे फेंट लेंगे। तो ये जो रायता है ये आप कभी भी बनाकर तैयार कर सकते हैं, क्योंकि अगर घर पर फल ना हो, पुदीना ना हो, बूंदी ना हो या फिर आलू उबालने का टाइम ना हो तो ये आप झटपट से तैयार कर सकते हैं। तो दही को अच्छे से फेंट लेने के बाद इसमें हम डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज और साथ ही साथ डालेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर। साथ ही अगर इस टाइम पर आपके घर में ककड़ी अवेलेबल हो तो आप उसे भी इसमें डाल सकते हैं और थोड़ी सी एक या दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च इसमें डाल देंगे ताकि एकदम से टेस्टी चटपटा रहे ये। और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच चीनी जो कि इसके टेस्ट को बढ़ा देगी। साथ ही साथ इसमें डाल देंगे थोड़ा सा काला वाला नमक और नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार सफ़ेद वाला नमक। और फिर इसमें डालेंगे हम आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च भी डाली है तो काफ़ी स्पाइसी रहता है ये। और एक चम्मच भर के हम इसमें डालेंगे भुना हुआ जीरा का पाउडर। और बस इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिलाना है और इसमें राई और जीरा का तड़का लगाना है। तो इसके लिए मैंने दो छोटे चम्मच तेल को गर्म किया है और उसमें आधा चम्मच जीरा और वन फोर्थ टीस्पून राई को तड़का लिया है। और ये राई और जीरा का तड़का इसमें अच्छे से मिला लेंगे और फिर इसे ठंडा करके सर्व करेंगे। तो ये प्याज और टमाटर का जो रायता है ये एनी टाइम बन करके तैयार हो जाता है और इसे बनाने में बहुत ज़्यादा कम टाइम लगता है। रायते में थोड़ा सा अगर तड़का लग जाएगा तो स्वाद काफ़ी इसका बढ़ जाएगा। तो एक छोटी सी धनिया पत्ती से और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर इस पर स्प्रिंकल करेंगे और इसे गार्निश करके सर्व करेंगे। तो इस तरह से ये हमारे पांच तरह के बहुत ही आसान लेकिन बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रायते बन करके तैयार है खाने के लिए। तो आप भी रायतों में इस तरह से तड़का लगाइए और बनाइए, खाइए और इंजॉय करिए। और फिर अगर आपको मेरी ये रेसिपीज अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल ईट Yammiecious को ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको इसी तरह की रेसिपीज मिलती रहे। और नई रेसिपीज के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्दी मिलते हैं। Till then enjoy this video and thanks for watching Eat Yammiecious.